इस छेनल करशलेक्टर में सवागत्राब करें में तो आज फेसलिफ्ट वर्जन वर्जन लॉँच होगा उसके बारहे में तो उसकी सारी details के बारे में बात करेंगे, पहले हम बात कर लें ते हैं इसकी front side के, इसकी front side में आपको Hyundai का logo मिल जाता है और विल्कुल new grill मिल जाती है, यह ओन जैसा कि आप देख सकने image में, जहां भी यह ओन लिखा है, उसके नीचे आपको बहुत यह अच्छी grill मिल जाती है, इसमें ज्यादा कुछ तो changes किये नहीं गया है, बस इसका engine मेगार अब BS6 में आ गया है और थोड़े को changes हो गया है, मलब ज्यादा भी changes नहीं किये गया है, तो car front से तो बहुत संदर है, अगर side look की बात करें, तो side से आपको door पर थोड़े सा design सा मिल जागा, जो कि इस car की looks को बढ़ाता है, बाकि इसकी आपको length बताएं, तो 3.5 meter की length है, इसकी जो कि बहुत अच्छी length है, बाकि ये छोटी car के वेरियंट में आ जाती है, जो कि Tata की आने वाली HBX, जो i10 बगारा से compete करती है, i10 तो नहीं कह सकते, alto बगारा से कह सकते हैं, आपने compete करती है, बाकि side look ब rear की बात करें, तो rear से भी car सुन्दर बना दी गई है, पहले से थोड़ा वो design में changing कर दिया गया है, जैसा कि आप देख सकते है, rear की lights वगारा बड़ी कर दी गई है, पहले से, और नीचे की side भी आपको design मिल जाता है, जैसा कि आप देख सकते है, जहां पी ओन लिखा हूँ उससे उपर, बाग्या आपको इसमें parking lights भी है, उपर की side मिल जाती है, इसमें आपको shark fin antenna नहीं मिलता है, इसमें आपको simple antenna ही मिलता है, अगर आप इसका top variant भी खरीदें, जो भी में चीद आप देख रहे हैं, वो सिरफ top variant की ही है, अगर वीडियो पसंदा रही है, तो इसे like भी जरूर करते हैं, और चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, अभी के अभी, क्योंकि अपने रोज वीडियो आती है एक चैनल पर, तो आप कोई भी वीडियो मिस ना कर पाएं, बाग्या आपको rear में हंड़ाई का logo मिल जाता है, उसके निच्छा आपको camera देखने को मिल जाता अभी इसका interior कोई final तो वह नहीं है, बाकि शायद इसका interior पहले जैसा ही रहेगा जो कि इसके छोटे model में, छोटे model में तो इसके पहले जैसा interior ही आया करेगा, बाकि इसके top and model में change हो सकते है interior जैसे आप देख सकते हैं, बाकि interior के अभी कोई image आई नहीं है हमारे पास, कई news यह वाला interior दिखा रही थी, कई दूसरा कोई touch वाला दिखा रही थी, तो मैं सुचा आपको पहले वाले दिखा दिया जाए, गलत दिखा के तो फाइदा भी क्या है, बाकि interior अगर ऐसा भी आया तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि इसका instrument lecture अच्छा बना दिया गया है प बड़े interior तो छोटी कार में तो simple interior ही अच्छा लगता है, लाज में बात करें इसकी engine options की और इसकी prices वेरा की और थोड़ी बहुत ओट डेफिनेशन की इसकी, तो इसमें आपको 800cc का petrol engine और 1000cc का diesel engine मिला करेगा, जो कि आपको petrol engine तो 20-22 की average दिया करेगा, और diesel engine इसका आपको 24- 25 की average दिया करेगा, average भी बहुत अच्छी निकाल लेगा, इसकी engine बहुत अच्छे बना दी गए है, अब BS6 compliant engine में आती है, BS4 तो कब के ही बंद हो चुके है, बाकि अगर हम इसकी price की बात करें, तो 3.5 लेक्स से यह शुरू हो याथती है, जो कि बहुत अच्छी price आ जाते है बाकि यह उन में आपको features भी अच्छी मिल जाते हैं, बाकि आपको इसका और अल्टो का अगर comparison देखना है, तो मेरे को comment करते हैं, बाकि वीडियो पसंदाई तो इसे like कर देना, चैनल को subscribe करते हैं, ताकि आप कोई भी वीडियो ना miss कर पाएं, और अल्टो और यह उनका comparison मै मैं शायद डाल दूँगा, अगली वीडियो पर आ सकते हैं, इससे अगली भी आ सकती है, बाकि बात करने next वीडियो में, तो जैन जै वारत!